पुछ दिनों पहले जो ये आत्मत्या का प्रक्रण सामने आया है ये बड़ा दुख पहुचाने वाले प्रक्रण है और कभी किसी की मौत होती है तो सभी को दुख होता है और जिन प्रिसिते में हुई है बहुत ही दैनी और गरीब परिवार है एक शर्यूल ट्राइब आदिवासी समधाय से आने वाले परिवार में एक विक्ति ने आत्मत्या की है हम सब के लिए बड़ा एक सदमा है और कहीं भी कोई भी विक्ति अगर उ शर्यूल से आत्मत्या करता है तो सच मुझ बहुत दिल दिलाने वाले कटना होती है अब मैं भी परिवार से मिला हूँ उनके पिताजी से उनके भाई से उनके बेटे से और उन्होंने कुछ बातें बोली हैं मैं तो इतना ही कहूंगा कि उनका दुख बाटने आज हम सब ल देते हुए एक फरो इंवेस्टिगेशन हो और मुझे लगता है कि पीडितों को न्याय मिलना चाहिए न्याय देने के लिए न्यायपालिका है पुलिस है परशासन है सरकार है और मैं चाहता हूं कि जिमेदारी से इस पूरे प्रकण का क्योंकि इसमें बहुत से ऐसी बाती गई गई हैं बहुत से आरोप लगाए गए हैं कुछ स्टेटमेंट्स हैं कुछ लिखित स्टेटमेंट्स हैं कुछ वीडियो स्टेटमेंट्स हैं उन सब के जांच होनी चाहिए सचाई का पता लगा जाना चाहिए और परीजन जो आज इतने दुखी है और इनका बहुत ही गरीब परिवाद से हैं, आप सबने देखा होगा, तो दुखी मन से किसी ने आत्मत्या की है, तो ये बहुत बड़ा एक मसला है, मैं समझता हूँ, और इसमें हम सब की जिम्मेदारी बनती है, जो भी इसमें आरोपी हैं या नहीं है, इसकी निश्पक जांच होनी चाहिए, और इस परिवार को विश्वास दिलाना हम सब की जिम्मेदारी है, कि नियाएं मिलेगा, और नियाएं डिली नहीं होना चाहिए, अभी बता रहे हैं कि इसमें कुछ लिवापोती करने की बात सा हाने हैं, उठाने चाहिए, और पुलिस प्रशासन को बिना दबाव के निश्पक्ष होकर एक जांच गठित करनी चाहिए, ताकि इन लोगों के मन में विश्वास कायम रहे, जो विवस्ता हमारे प्रदेश में है, और देश में है, उस विवस्ता से इन लोगों का मन हटना नहीं चाहिए, इसलिए सबी एविडेंस को, प्रमानों को, सबसे बात करने के बाद एक जांच गठित हो, और नियाए लोगों को मिले, इस परिवार को नियाए मिले, कि हम सब सामी गुप से मांगे है, जांच उपाएगी, पावर्फुल केबिनेट मंत्री का नाम है, तो, पीडित परिवार वो किसी भी जाती का हो, किसी भी धर्म का हो, किसी भी समुदाय का हो, अमीर हो, गरीब हो, पीडित परिवार को नियाए मिलना चाहिए, हम सब की एक सामुई कोशिश होनी चाहिए, और नियाए मिलता हो, दिखना भी चाहिए, जांच प्रभावित ना हो, कोई दबाव उनके उपर ना आए और जांच निश्पक्ष हो ये भी जमेंदारी हम सब लोगों की है सर पीडित परिवार से आप मिले हैं पीडित परिवार ने डर का माहो जताया है कि डर लग रहा है उन्हें ये सभी परिवार वाले बोल रहे हैं कि उनको आशंकाय क्योंकि वो गरीब परिवार से आते हैं और कहीं दबाव उन पर पढ़ रहा होगा इसलिए इसमें तो तुरंट प्रभाव से मुझे समझनी आ रहा है कि डिले क्यों हो रहा है इसमें जांच होनी चाहिए और जो सबूत सामने आ रहे हैं जो विटनिस की बात है जो इनके स्टेटमेंट से हैं वो रिकॉर्ड करकर कारवाई हो तो इनके मन में कुछ भरोसा जगेगा कि नहीं को मिलेगा और मैं समझता हूँ कि किसी पर आरोप लगाना वड़ासान है मैं भी किसी के पक्षफिवक्ष नहीं बोल रहा हूँ लेकिन जिसकी मौत हुई है उसके परिजन जो डिमांड कर रहे हैं उन मांगों को पूरा करना करनाटक में एक रिकितार ने का नाम लेकर अपड़िद देना है नहीं रखना है नहीं रखना है यह मैं समझता हूँ उस वेक्ति के बड़िपन करता है और मुखमधी बड़िपन करता है मैं इसमें कुछ कहना नहीं चाहता हूँ क्योंकि हर वेक्ति का नेतिकता का अलग पैमाने होते हैं लेकिन न्याएं परिवार को मिले यह मैं